प्ले एडिट शलूशन में और आज बनारस से हमारे पास बनारस भदोही से दिनेश जी आई हुए है दिनेश कुमार यादो जी है आहे हमारे पास एडिटिंग का डेटा लेने, डेटा ले लिये हैं, डिजाइन दिखा हैं, उम्मीद करते हैं कि डिजाइन इनको पसंद आया होगा, कारण बहुत ज़्यादा मैं कुछ दिखा नहीं पाया हूँ, पहले से ये देख रखे हुए थे, मतलब लोगों के इंट्रिवू वगरा, संतुष्ट है कि सर्जी का काम बढ़िया है, इमानदारी है, उसमें कैसे कोई दिक्कत नहीं तो चल के लेंगे, लेकिन इनको आने में बहुत ज़्यादा टाइम लगया, क्योंकि ये बाइक से आ हैं, ये और इनके साथ एक भाईया जी यहां पर है, इनको भी एक बार बु एक बैनर है, उस बैनर के तले ये मशीन बनाई गई थी, उस बैनर का नाम मैं यहां पर नहीं रखूंगा, कोर आई सेवें मशीन बना करके भाईया, एक लाक पंत्रह हजार रुपिया लिया इन से, ठीके ना, और बड़ा चर्चित बैनर है, लेकिन भाई, नाम नहीं रख सब्सक्राइब कर दो हजार उनिस में, तो बड़ा तेज बोलेंगे तो, सामने लोग समझे, दो हजार उनिस में मशीन बनी थी, और एक बार माइक लिज्या सर, आप बताईए अपने दिल की बात क्या हुआ आपके साथ, सामने वाला जो बना की दिया हमको, वह बहुत आप मजदूरी अलग से लिजिए उससे, कोई दिक्कत नहीं, सीना ठोक करके, लेकिन यार अगले काम ऐसा करके दीजिए को मशीन चला करके चार पैसे कमा पाए, क्योंकि मशीन खरिदने हैं आदमी पता नहीं कहां कहां से, पैसा मां करके उधार, पहिंचा करके, किसी तरी अधार है, और वो आदमी जब ठगी कर लेता है, किसी के साथ तो बड़ा तकलिक होता है, जी सर, बहुत तकलिक होता है, जी सिख यह आपड़ा ना नहीं साय, अगर सभी तरी जादा बफरिंग, मतलब हमें, मैं क्या बता हूँ, जब एनने गाना प्लेक या मल्टी लेयर, इतना ज़्यादा फस्रा था, कि मैं शौक रगया, रही यह क्या है यार, इससे बड़ी तो मैं आई-फाइब बना कर गेता हूँ, आई-फिरी से बतर हिल नहीं रहा था, फिर अपने हिसाफ से मैंने कुछ अपडेट किया, बहुत ज़्यादा पैसा मैं लगने ने लिया, और कुछ टेकनिकल दिक्कते थी, मैं सामने बता रहा हूँ, सारा खोल खाल के उजाड पजाड के दो-चार केबल करके, इधर उदर करके, और उसको लगाओगा करके, बायोस वगरा सेट साट करके, और फटा फटा आनन फटान में, और सही करके मैं मशीन और फार्मेट करक इसके बाद मशीन में दिख्या थी, उसके बाद फिर बायोस और केबल सेबल हैं तिन और यह रैम का कॉंबिनेशन वगरा सही है ना सर, जी जी सर, और वो मिलाने के बाद जब उसके बाद जब मैं टाइम लाइन पर प्ले किया भाई साफ तो एक बार अगर फस गया हो, नह आउ carrying घी, सर, बहुत बहुत बनिया, सुपर, जनकारी के मामले मीनितम सुपर, लेकिन ये भी बताएं के सर जी बड़ी स्ट्रीक्ट है कि मुझे आपको लूटना नहीं है कि मैं आप से मैं श्रहद लगा करके बात करूँगा अगर मुझे लगेगा कि आप थोड़ा भी काम में लापरवाई करें मैं तुरंत आपका साथ छोड़ दूगा और अगर आप मुझे पकड़ के चलेंगे तो मैं वहां पहुंचा जी जी दोस्तों यह सर जो बोला ओबात एकदम सो परसेंट एक सो एक परसेंट सच्छे मशीन वहाई सब एकदम टकाटक हो गई इनकी एकदम बफरिंग नहीं और रेंडर भी फास्ट टाइम भी फसना बन बूटिंग टाइम इनका बहुत ज्यादा लगता था बूटिंग सेटिंग के कमाल था और इसेरे मैं बार बार वीडियों बोलता हूं कि कभी भी मशीन बनवाईए जानका रादमी से बनवाईए जिसको मशीन की कम्प्लीट नॉलेज हो आप मेरे बासे सहमत है कि नहीं अब तक तो इस बात को आपने यूटूब पे सुना था तो मनमें ये सच्छा है कि निशी बात में ने सच्चा है सर्फ हाथ लगाया इसमें यही चीज होता है बाई साब वीडियो लगा देना ही इस मशीन के लिए रामबाण और ये मेरा घमंड नहीं बोल रहा है ये मेरी मेहनत बोल रही है बाई साब मैंने 20 साल टाइम दिया इस लाइन को ज अफ्ग्रेट होने के चकर में मैंने अपने सिहत को बरबाद कर दिया और आज वो चीज़ लेखर कर बैठा हो YouTube पे कि पूरे YouTube पे हो चीज नहीं सर है, जी सर. अगर है तो सामें बल सकते हैं, कोई नहीं दिखाता है, जो सर सिखातनेंग जो बतादेंगा, då कोई सिखानेवा तोट मेरे पास आकर के संतुस्ट है या नहीं है आपके पास आकर सर के पास आये पहुत संतुष्ट हुए थोड़ा सा नहीं बहुत जाधा संतुष्ट हुए घु simply आपको हमें को spawn wohja all negenet और कोई नहीं दिया जो मेरे से बात करता है जो मेरे से मिलता हो यहीं बोलता है कि सर जी अचा इक बात बताईए बिया जी देनिस कुमार जी आपने यूटूब पे अभी तक देखा होगे कि 14-1400 किलो मेटर से लोग चले आते हैं मेरे पास एक बंदे का भी मैं आपको वीडियो दिखा हूँ जो यूटूब पे नहीं पड़ा है वो आसाम से चल कर क्या है तो दो लाख रुपए का मशीन वो वीडियो मिलेगी आप लोगो को देखने के लिए हो सके कि वो वीडियो आप देख चुके होंगे इन से पहले या इनके बा कि मुझे देखने के लिए मैं स्लेबीटी हूँ कि इतम पागल है लोग नहीं चल कर सर्दीश के साथ फोटो खिचा लेंगे वीडियो बना लेंगे तो फेमस हो जांगे ऐसा कुछ नहीं बाइसा मेरे पास मैं एक साधार हूँ हूँ बिल्कु साधार तो ही किस रहता हूँ पर क्वालिटी के मामले में नंबर एक दबा नहीं सकता कोई मुझे और एक चीजा और भाई साब सामने बोल रहा हूँ पैसे को ध्यान में रखके काम नहीं करता जी जी सर यह तो हम देख लिए यह तो बात सही है इनके सामने एक नमुना देखने को मिला है क्योंकि मैं बो सब लोग जानते हैं कि वह बंदा पैसा लेके भागने वाला नहीं है पत्थर का लेकीर वाला आदमी है वो सही है ना सर जी सब्सक्राइब कर कोई सामान मेरे वह चाहिए कि मेरे उपर दबाव बनाके सर पे चड़के नाचे संबब नहीं है अप प्रेम से बोलिए ना मैं हमेशा आपके सामने एक्दम नतमस्तक हूँ लेकिन आप रभाव बनाएंगे नहीं हो पाएगा सब्सक्राइब क्यों आपका गुलाम नहीं हुँ बाइसाब मैंने गुलामी के लिए आपसे पैसे ने लिए मैं समान देने के पैसा लिए और पैसा दिये तो मैंने समान दिया है तो आप सोचेंगे कि मैं आपके पीछे घूमता रहा हूं इस तरीके से आप उदर से कुछ भी बोल देंगे और मैं एकसेप्ट कर लूँ या मैं उसको बरदास कर लूँ अब जो करेंगे ठीक है और कोई जानकारी आप देना चाहेंगे सर अपने बदोई के लोगों को और कोई बैसेज जहां से भी है अच्छा काम यहां होता है और यहां से हम आके संतुष्ट हैं जी जी सर के हां आना भाई दोस्तों जो पूरे इंडिया टाल लोगों जहां नही या दोर से लोगा अधेज जहला को अंदे अनके सार के लोगों के बीचार के दुरद आपने का विडियो जो चाहिए अपलोड करने का अ प्रफून आता है एक बीमिनेट टाइम नहीं सर के पास इतना बीजी रहते हैं लेकिन फोन करने वाले लोगों को धन्यवाद देना चाहूंगा ऐसा नहीं कि मैं फोन से पीडितू नहीं भाई देखिए मैं उस लायक हूं तो मुझे लोग याद करते हैं और इसमें कहीं से मै यह ने कहुगे कि मैं बहुत परिशान नईने शार में काबलिये थैं और यह काबलिय भग्वान सबको नहीं देता है यह ऐसे बहुत दइड़ंगे और जो लोग मेरे से जुड़े हैं उनकी guess पाई आ आदमी हूं, पेसेंस रखना पड़ेगा भाई साब, आप पेसेंस रखेंगे, तो फोन करने वाले हजार लोग हैं, उठाने वाला एक आदमी, एक ही मुह से बात करना है, फोन उठाना है, ऑनलाइन भी आना है, तो मतलब बारी-बारी से ही होगी, थोड़ा सा पेसेंस रखें मैं आपसे माफी मांगता हूं, लेकिन क्या करूं सर, इमानदार अदमी हूं, नेचरी ऐसा है, मिलनेंगे एकले वीडियो में किसी नहीं जैनकरी के साथ, या फिर किसी नहीं, पीसी वीडिके वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी लों को, तीनों भाई की तरफ से नमस्कार, नमस्कार, जाइन दोस्तों, जाइन झाल, झाल, जाइन